अमोल मला होस्ट कर। हाँ ओके ठीक है। तो मैंने इसमें अभी आप लोगों को क्लोन करने के बाद उसको अपलोड करने का प्रोविजन मालूम पड़ गया, ठीक है। इसमें कुछ डाउट आने वाला है? मैंने क्या किया, प्रोजेक्ट कॉपी किया, ठीक है। प्रोजेक्ट कॉपी करने के बाद हेलो, हाँ
Database create. हाँ यस सर.
तो डेटा प्रोजेक्ट कॉपी किया और उसको मैंने गिटहब पे अपलोड किया। ये हो गया मेरा फर्स्ट टास्क, ठीक है। अभी जेपीएससी प्रोजेक्ट को मैं हमारे स्कूल ईआरपी से कनेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। जेपीएससी ये वेबसाइट है, ठीक है। तो जेपीएससी वेबसाइट को हम स्कूल ईआरपी से कनेक्ट करने वाले हैं, समझ में आ गया?
Yes sir.
Okay, तो इसमें मैंने देखो इंस्टीट्यूट का नाम लिखा है, ठीक है। इंस्टीट्यूट टाइप कौन सा है वो डाला है मैंने सभी के लिए। हम हमारी वेबसाइट ये जो एप्लीकेशन है, हमें कुछ भी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट बना सकते हैं, यूनिवर्सिटी मैनेज कर सकते हैं, स्कूल मैनेज कर सकते हैं, एजुकेशन सेंटर मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। और इसका डेटाबेस है जेपीएससी, ठीक है। उसके बाद कॉन्टैक्ट पर्सन हम अभी अमोल सर को डाल देते हैं, ठीक है, इसकी बाकी की डिटेल्स आने तक, ठीक है। मोबाइल नंबर मेरा डाल देते हैं अभी के लिए, ठीक है। ईमेल आईडी, इसके बाद नागपुर डाल देते हैं। बाद में ये डिटेल्स हम चेंज करेंगे, अभी के लिए डाल दें, ठीक है। वेबसाइट का नाम JPSC.ac.in JPSC B है इसका, ठीक है। JPSC B. Prathamesh meeting मध्ये आहे, मी तुला कॉल करतो थोड्या वेळात। हॅलो,
हॅलो, अगं हे आमच्या प्रोजेक्टचं सांगत आहे का? JP.
Hello sir.
Sorry important call था,
No issue sir.
ठीक है। इसको हम वेबसाइट पे डाल रहे हैं। सॉरी गाइस, थोड़ा सॉरी गाइस, सॉरी या। तो अभी इसमें देखो सिलेक्ट प्लान, कौन सा हम गोल्ड प्लान लेते हैं, तो आज की तारीख से वो गोल्ड प्लान के हिसाब से कितने दिन होते हैं उस हिसाब से एक साल हमें शायद से मिलता है इसमें, ठीक है। तो 10 तारीख से लेके 9 तारीख तक अगले साल तक हमारा ये प्लान रहेगा। उसके बाद ये लॉगिन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो जैसे ही मैं सबमिट करता हूँ तो इसकी एंट्री हो जाती है। देखो ये छठवा जो इंस्टीट्यूट है हमारे पास ऐड हो गया अभी, ठीक है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको जय पेरसाबेन बामरागढ़, कुछ कुछ चीजें हमारे यहाँ से पास होती है, बट कुछ कुछ चीजें जो है ना हमें डाटाबेस में जाके चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे डेटाबेस का नाम, ये चीजें हमें डेटाबेस के अंदर जाके डालनी पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कनेक्ट करता हूँ ई स्कूल, जो मेन डेटाबेस है हमारा, ई स्कूल को कनेक्ट करता हूँ मैं, ठीक है। तो स्कूल, ठीक है। ये मेन डेटाबेस है हमारा। और यहाँ पर जाके मैं क्या करता हूँ, तो फिर से कुछ छोटी सी डिटेल्स मैं चेंज करता हूँ। इंस्टीट्यूट में जाके अभी ये जैसे नया ऐड हो गया, तो इसके होस्ट नेम और डेटाबेस नेम और यूजर नेम, ठीक है, और ये पासवर्ड, ये सारी चीजें जो रहेगी ये हम जब क्रिएट करते हैं तब नहीं ऐड होता है, ठीक है। ये हमें बैकएंड से ऐड करने की, ये सिक्योरिटी पर्पस पर्सपेक्टिव रखा है मैंने, ठीक है, क्योंकि अगर डेटाबेस ही ऐड होगा तो कोई भी कुछ भी डेटाबेस की डिटेल्स डाल के कनेक्ट कर सकता है, ठीक है, तो इस वजह से नहीं दी हमने।
Okay sir.
तो डेटाबेस का जो भी पासवर्ड है वो डाल देता हूँ मैं इसमें, JPSC, ठीक है। और यहाँ पर JPSCB है, मैंने जो शॉर्ट नेम नहीं अपना JPSCB short name, और ये भी JPSC, ठीक है। ये ऑर्गेनाइजेशन नेम है, जैसे क्या बोलते हैं उसको, ऑर्गेनाइजेशन जो करता है ना इसको, उस हिसाब से।
Yes sir.
और ये रहा बाकी के डिटेल्स मैंने ऐड कर दिया, ठीक है। अभी ये हो गया हमारा। उसके बाद क्या करना पड़ेगा हमें, ये इंस्टीट्यूट तो ऐड कर दिया, ठीक है, बट इस इंस्टीट्यूट का एक्सेस करने के लिए हमें एक यूजर भी चाहिए होगा, बराबर है। तो यहाँ पर हम एक यूजर ऐड करेंगे नया, और उसको नाम देंगे JPSC, और यहाँ पर लास्ट नेम देंगे, ठीक है। और इंस्टीट्यूट है जे पेरसाबेन, इसका हम एक यूजर बना रहे हैं, यूजर नेम रहेगा JPSCB करेंगे इसको, पासवर्ड रहेगा हमारा सेम school@123, क्योंकि ये सभी के लिए कर रहे हैं हम। और ये स्कूल का एडमिन रहेगा, ठीक है, स्कूल का एडमिन रहेगा, क्योंकि इसको, इस यूजर को हमारा ये वाला सिस्टम का एक्सेस नहीं रहेगा, सिर्फ स्कूल का एक्सेस रहेगा, ठीक है। मैंने एक स्कूल का यूजर ऐड कर लिया है, ठीक है। इसको मैं लॉग आउट करता हूँ और अभी चेक करता हूँ, ठीक है, JPSCB, ठीक है। पासवर्ड रहेगा school@123, ठीक है। ये लॉगिन हो गया हमारा, बराबर है। बट देखो अभी तक बाकी की सारी चीजें अभी सिर्फ रोल एक्सेस आया है, बाकी कुछ भी नहीं आया इसको, क्योंकि हमने उस JPSCB को अभी तक हमारे फीचर का एक्सेस नहीं दिया है, ठीक है। तो मैं फिर से क्या करूंगा, इसको लॉग आउट करूंगा और मेन सिस्टम के अंदर जाऊंगा, ठीक है। मेन सिस्टम के अंदर जाने के बाद इसको मैं फीचर्स का एक्सेस दूंगा कि कौन से कौन से फीचर्स आने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जैसे ही मैं इंस्टीट्यूट ऐड करूंगा ना, तो उस टाइम पे पूरे फीचर्स ऐड होते हैं इसके। देखो यहाँ पर अगर इसको कुछ फीचर्स अगर हमें डिसेबल करने हैं तो हम कर सकते हैं इसमें। ये सारे फीचर्स हैं जो हम प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। अभी जे पेरसाबेन को सारे फीचर्स दिए हुए मैंने, बाद में हम लगे तो इसका फीचर निकाल लेंगे कुछ, ठीक है। तो अभी मैं इसको लॉग आउट करता हूँ और फिर पेरसाबेन, ठीक है, ठीक है, अभी इसको सारे एक्सेस आ गए, ठीक है। इसके अंदर वेबसाइट सेटअप है। फिर जैसे ही हम मेनू एक एक मेनू ऐड करते जाएंगे ना, वैसे ही इसको ये सारे मेनू डिस्प्ले होते जाएंगे, ठीक है, उनके इस पर। तो ये बात की बात है। अभी हमने ये शुरुआत किया है कि हमारे ERP से ही हम वेबसाइट के भी चेंजेस कर सकते हैं या वेबसाइट के गैलरी अपडेट कर सकते हैं, ये सारी चीजें देने वाले हैं, ठीक है। Okay,
Yes sir.
ज्यादा समझ में आ गया, ठीक है।
हाँ सर।
Yes sir.
हमें स्कूल ERP को ये कनेक्ट करना है। क्या कनेक्ट करना है? हमारा JPSC project, ठीक है। तो JPSC भी प्रोजेक्ट हमें स्कूल ERP को कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, मैं एक जिसको मैंने कनेक्ट किया है वो ओपन कर लेता हूँ, यानी हमें थोड़ा जल्दी करने के लिए अच्छा रहेगा, वो जल्दी जल्दी हम उसको चेंजेस कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले हमें हेल्पर क्लास की जरूरत पड़ेगी। हेल्पर में ये सारी चीजों की जरूरत नहीं है क्योंकि ये स्कूल ERP से ही उठा हुआ है। देखो स्कूल ERP के अंदर ऑलरेडी वो हेल्पर क्लास है, पूरे के पूरा वैसे ही वहां से उठा है, क्योंकि हमें स्कूल ERP को ही कनेक्ट करना था, इस वजह से मैंने इसके ही एंगुलर कोड में से ये पूरा फोल्डर का फोल्डर उठाया, ठीक है। तो ये इसमें से सिर्फ बेसिक ऑथेंटिकेशन इंटरसेप्टर यूज कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हमें इसको उस डेटाबेस से कनेक्ट करना है, उस स्कूल ERP को कनेक्ट करना है, इस वजह से हम इस बेसिक ऑथ इंटरसेप्टर को कॉपी कर रहे हैं। तो बेसिक ऑथ इंटरसेप्टर को कॉपी कर रहे हैं तो हम पूरा का फोल्डर उठा रहे हैं। आगे चल के हमें एरर इंटरसेप्टर और फेक बैकएंड इंटरसेप्टर की भी जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो अभी के लिए हम क्या कर रहे हैं, इसको जो RDC SCA का है उसको कॉपी पेस्ट मार रहे हैं, पूरा का पूरा हम JPSC B के अंदर, JPSC के अंदर, ठीक है, यहाँ पर ऐप के अंदर। बट ये देखो यहाँ पर हमने सबसे पहले बनाया तो इसमें शायद से हमने डायरेक्टली डाल दिया, बट कभी भी इसको क्या करना है, ये कंपोनेंट पेजेस के अंदर डाल दिया हमें, ठीक है। तो इसको आगे चलते चेंज करेंगे हम, अभी के लिए डाल देते हैं, ठीक है। हेल्पर क्लास आ गया हमारा। उसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, इस हेल्पर क्लास को हम सबसे पहले इसमें डालेंगे। क्यों हेल्पर क्लास ही क्यों ऐड किया हमने, क्योंकि हमें उस API को एक्सेस करने के लिए ऑथेंटिकेशन चाहिए, और हमारे एंगुलर का जो भी हमारे स्कूल ERP का बेसिक ऑथेंटिकेशन कौन सा है हमारा, सॉरी बेसिक ऑथेंटिकेशन है स्कूल ERP को कनेक्ट करने का, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक प्रोवाइडर ले रहा हूँ, ठीक है, प्रोवाइड, ठीक है। उसके बाद HTTP interceptor, ठीक है, और क्लास यूज कर रहे हैं हम, यूज क्लास कौन सा, ऑथ इंटरसेप्टर, जो हमारा बेसिक ऑथ इंटरसेप्टर बनेगा, बेसिक ऑथ इंटरसेप्टर। देखो हेल्पर क्लास के अंदर है वो, ठीक है। ये हमने, और ये मल्टी कर रहे हैं हम इसको, ठीक है, मल्टी लेवल एक्सेस है क्योंकि हम बहुत सारे कनेक्ट करने वाले हैं इसको, ठीक है, इस वजह से हमने मल्टी को किया, ठीक है। उसके बाद <clears throat> अभी हम क्या करेंगे, हमें स्कूल ERP के रियांश आजा, ठीक है, तो हमें इसको क्या करना है, यहाँ पर JPSC में जितने भी API call होंगे वो कहाँ से कॉल होंगे, हमारे स्कूल ERP से, यहाँ से, इससे कॉल होंगे, ठीक है। तो इस वजह से हम URL, जो ये वाला जो URL है, हम किसमें डाल रहे हैं, हमारे जो भी प्रोजेक्ट है, जितने भी प्रोजेक्ट है उसके अंदर डाल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम ये स्कूल ERP का URL डाल रहे हैं क्योंकि हमारे पूरे जो प्रोजेक्ट है यहाँ से कॉल होंगे, ठीक है। यहाँ पर ये ध्यान में रखना, अभी हमने SSL add किया है, इस वजह से इसको HTTPS करना है, ठीक है, यहाँ पर HTTPS करना है, ठीक है, यहाँ तक हो गया। उसके बाद हमें एक सर्विस बनानी है, और वो सर्विस क्या करेगी, वो सर्विस यहाँ से कॉल करेगी, वो सर्विस क्या करेगी, हमारे जेपीएससी से कॉल करेगी और इनके एपीआई को कनेक्ट करेगी स्कूल ईआरपी के, ठीक है। तो मैंने ये भी बना के रखा है, ये देखो यहाँ पर मैंने सर्विस भी बना के रखी है, ठीक है। ये सर्विस क्या करेगी, हमारे वेबसाइट मेनू को कॉल करेगी। सिर्फ अभी के लिए हमने वेबसाइट मेनू के लिए कॉल किया है। और ये जो रहेगा ये एपीआई यूआरएल कहाँ से कॉल कर रहा है, ये वाला स्कूल ईआरपी का, ठीक है। तो इतना समझ में आ गया। तो ये हमें सर्विस जो है वो एज it is मैं कॉपी करता हूँ, ठीक है, और डालूंगा यहाँ पर RDCA। अभी ये सर्विस क्या पर कॉल करनी है हमें, जहाँ पर जितने जो भी मेनूज है वो कॉल होंगे वहां पर। ये जो मेनूज है वो कहाँ पर कॉल होते हैं हमारे, इस app dot component के ऊपर, ठीक है। यहाँ पर देखो सारे मेनूज यहाँ पर है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर उस सर्विस को कॉल करते हैं। कौन सी सर्विस है हमारी, प्राइवेट वेबसाइट मेनू सर्विस, ठीक है। और इसको करेंगे वेबसाइट मेनू सर्विस, ठीक है। ये कॉल हो गया हमारा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर कंस्ट्रक्टर नहीं है, कंस्ट्रक्टर चाहिए होगा। सॉरी ये कंस्ट्रक्टर के अंदर है हमारा, गलत हो गया, ये कंस्ट्रक्टर के अंदर कॉपी करना है, ठीक है। और जितने भी मेनू वेबसाइट मेनू डिस्प्ले होंगे, ठीक है, तो ये लिस्ट में आ जाएंगे वेबसाइट मेनू। ये तो आपको मालूम ही होगा, ठीक है। ये मैं क्या लिख रहा हूँ, जितने भी वेबसाइट मेनू कॉल होंगे वहां से एपीआई जो कॉल होंगे, जितना भी डाटा रहेगा ये डाटा यहाँ पर इस वेरिएबल के अंदर स्टोर होगा वेबसाइट मेनूज के अंदर, ठीक है। और Firstly जो एपीआई फंक्शन कॉल होगा ng init के बाद, तो गेट ऑल वेबसाइट मेनू, ठीक है।
Yes sir.
और यहाँ पर वो फंक्शन लिखूंगा मैं गेट ऑल वेबसाइट मेनू, और इसके अंदर वेबसाइट सर्विस गेट के जो भी है ये वाला कॉल करूंगा, ठीक है, ठीक है। वेबसाइट मेनू नाम का है क्या, नहीं है, तो यहाँ पर फॉर वेबसाइट मेनू का सर्विस, ये वेबसाइट मेनू है, ठीक है, ये ठीक है।
अभी ये कॉल हो गया, बट यहाँ पर शायद से मॉडल का कुछ तो भी इशू आ रहा है। ये क्या है, प्रॉप डज not exist. ठीक है, ये वेबसाइट मेनू सर्विसेज के अंदर API URL नहीं है, प्रॉड के अंदर नहीं है शायद से। तो एक बार देख लेते हैं हम प्रॉड के अंदर, सॉरी यहाँ पर API URL है वो, ठीक है, नाम गलत, API URL, और ये रहेगा हमारा, ठीक है।
Yes.
यहाँ तक समझ जाएगा सबको। अभी हम क्या कर रहे हैं, वेबसाइट मेनू से कंपोनेंट के अंदर जितने भी मेनूज रहेंगे, बट अभी के लिए क्या कर रहे हैं हम नैक के इसमें डाल रहे हैं सिर्फ, बाकी आगे चल के हम क्या करेंगे वो पूरे मेनू में होगा, अभी के लिए सिर्फ नैक के अंदर डाल रहे हैं, ठीक है।
Yes sir. हाँ सर।
तो अभी देखते हैं हम वेबसाइट जो है हमारी, ठीक है,
आले का ताई? जा आता खालून फोन कर.
HTTP client का, क्योंकि HTTP client का इशू क्यों आता है ये किसको मालूम है?
खालून फोन कर म्हणजे.
Hello.
No sir.
तो ये HTTP client का, क्योंकि हमने जो HTTP client है अभी तक ऐड नहीं किया है, ठीक है। तो इसके अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, इंपोर्ट करना पड़ेगा HTTP client module, क्योंकि उससे ही API call होते हैं और HTTPS से API call होते हैं, ठीक है।
Import नहीं किया।
थोड़ा बहुत गूगल देख लो एक बार, ठीक है।
यस।
तो ये कंपाइल हो गया, अभी देखते हैं हम रन होगा, ठीक है। ये वेबसाइट आ गई, बट देखो वेबसाइट जैसे ही आ गई हमारा डेटा भी आ गया, देखो बराबर आ रहा है, ठीक है।
यस।
अभी देखो नेक के अंदर ये सारी चीजें हैं, ठीक है। बट अभी हम क्या करेंगे कि नेक के अंदर हम डायनामिक करेंगे इसको। तो डायनामिक करने के लिए मेरे पास एक छोटा सा कोड है, तो उससे वो डायनामिक हो जाएगा, और वो एकदम सिंपल सा कोड है, फॉर लूप का कोड है, वो कभी भी आप देख के भी समझ सकते हो, ठीक है। मैं नेक के अंदर वो कोड डाल दूंगा, RDCA के अंदर है ये देखो, ठीक है। ये Website मेनू नाम का जो एरे हमारा हो गया उसको एक एक करके उसका मेनू डिस्प्ले कर रहे हैं और उसके बाद उसको लिंक कर रहे हैं, ठीक है।
हाँ sir. Yes sir.
तो फॉर लूप लगाऊंगा मैं यहाँ पर, इसके अंदर कंपोनेंट के अंदर नैक के अंदर, where is the nav, nav is here, yes here is the nav, ठीक है। तो इसको मैं लगाऊंगा यहाँ पर, ठीक है। ठीक है, समझ में आ गया मैंने ऐसे क्यों लगा इसको, क्योंकि मल्टीपल दिखनी चाहिए,
हाँ सर, हाँ। डायनामिकली। यस।
ठीक है। अभी मैं चेक करूंगा इसको कि हमारी जो भी नेक के अंदर क्या चेंजेस हुए, ठीक है। ये देखो दो बार आ गए क्योंकि हमने फॉर लूप लगाया, ऑलरेडी जो डाटाबेस में है वो भी दिख रहे हैं हमें, ठीक है। अभी इसके अंदर इसके सब मेनू भी होंगे, बराबर है, तो वो सब मेनू भी दिखने चाहिए हमें।
हाँ सर।
तो यहाँ पर सब मेनू का स्ट्रक्चर कहाँ पर है, सब मेनू किसमें नहीं है, तो शायद से हमें बनाना पड़ेगा, सब मेनू नहीं है। तो इसको क्या करेंगे हम, आ गया वो, ठीक है, यहाँ से उठा लें। ये मुझे प्रैक्टिस है इस वजह से मैं उठा रहा हूँ, आप एक बार देख के करना, ठीक है।
Yes sir.
तो इसको यहाँ पर मैंने ये कॉपी किया, तो आप बोलोगे सर आपने यहाँ से कॉपी किया है, बट इसके CSS और ये मैच हो गया। ये ध्यान में रखना, ये nav item, drop down, drop down item, ये जो CSS है ये बूटस्ट्रैप की CSS है, और हम जितनी भी वेबसाइट लेते हैं या ऑनलाइन से लेते हैं तो उसमें सब में बूटस्ट्रैप को हमारा कॉमन रहता है, ठीक है। इस वजह से हमें वो क्लास लिखने की जरूरत नहीं पड़ती।
Yes sir.
अगर दूसरा अगर यूज करते हैं हम बूटस्ट्रैप के अलावा कुछ यूज करते हैं तो फिर आगे चल के कॉपी करने में प्रॉब्लम होगा। तो ज्यादातर चीजें हम क्या करते हैं, कॉमन रखते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर आ गए हम, यहाँ से कॉपी कर लिया। अभी देखते हैं कि ये कैसे होगा। अभी ये देखो ऑन नेविगेट फंक्शन हमने अभी तक बनाया नहीं है, ठीक है, तो शायद से इस पर एरर आएगा हमारा, ठीक है।
ये सर्विस भी कॉल नहीं होगी ऑफ गार्ड की, तो इसकी जरूरत नहीं है। ये इशू हमारे लिए ज्यादा बड़ा नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, ये देखो IQAC के अंदर ये आ गया, ठीक है। बट अभी यहाँ पर क्लिक कर रहे हैं हम तो कुछ भी नहीं हो रहा है, क्योंकि हमारे पास नेविगेट नाम का फंक्शन बनाया नहीं है, ठीक है। तो जैसे ही हम नेविगेट नाम का फंक्शन बनाते हैं, ठीक है, ये देखो यहाँ पर जस्ट नेविगेट नाम का फंक्शन है हमने बनाया हुआ ये वाला, और हम उसको इस पर भेज रहे हैं उसको RDCA पर, क्योंकि अभी हमने जो डॉक्यूमेंट है RDCA के अंदर डाले, ठीक है। तो यहाँ पर गया मैं और ये फंक्शन किया मैंने, और यहाँ पर नेविगेट फंक्शन कॉपी, ठीक है। तो अभी जो भी वैल्यू पास होंगी तो वो डायरेक्टली यहाँ से कॉल होंगी, हमारी जो डॉक्यूमेंट रहेगा यहाँ से कॉल होगा। समझ में आ गया?
यस सर, आ गया सर।
तो अभी ये कनेक्ट हो गया हमारा बराबर API से, क्योंकि यहाँ पर देखो यहाँ पर डेटा भी आ रहा है हमारा, जो भी हम कॉल कर रहे हैं, देखो यहाँ पर डेटा, ठीक है।
हाँ।
ओके गाइस, तो यहाँ तक हम पहुंच गए, ठीक है। बट अभी भी देखो ये वाला क्या कर रहा है, हमने देखो हमारे पास कितने ये है, अभी भी ये RDCA को कॉपी कर रहा है। अभी ये स्कूल के अंदर आ गए हम क्या करेंगे इसको JPSC को के जो भी डिटेल्स है, या हम क्या करेंगे उसके, यहाँ पर देखो मेनू कितने हैं और वहां पर मेनू देखो कितने हैं। तो यहाँ पर देखो मेनू कितने हैं, 33 मेनू है, बट यहाँ पर देखो कितने दिख रहे हैं। अगर हम नीचे का निकाल भी देते हैं, का नीचे का निकाल भी देते हैं ये वाला, रियांश कट करता का? रियांश काटत आहे का पाय बरं?
प्रियंश मोबाइल अनपढ़ वाला, ये देखो JPSCB के अंदर इतने सारे हमारे मेनूज है ऐड करके, और यहाँ पर कितने दिख रहे हैं हमारे, इतने ही दिख रहे हैं, ठीक है। तो अभी ये सारे दिखने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमारा जो JPSCB connected है वो हेल्पर क्लास के अंदर यहाँ पर देखिए RDCA को RDSCA को कनेक्टेड है, इस वजह से वो प्रॉब्लम आ रहा था। अभी हम क्या करेंगे, इसको JPSCB के डेटाबेस से कनेक्ट करेंगे। जो JPSCB देखो ये वाला जो डेटाबेस है वो किसके अंदर था हमारा, वो हमने इंस्टीट्यूट के टेबल के अंदर डाला था, ठीक है। तो वो यहाँ पर इंस्टीट्यूट DB को कनेक्ट होना चाहिए था। तो जैसे ही हम कनेक्ट करेंगे तो ये जो डेटा है JCSCB से कॉल हो जाएगा। समझ में आ गया?
यस सर, आ गया सर। हाँ सर।
ठीक है। तो अभी क्या करता हूँ मैं, ये वाला आप लोगों को शेयर करता हूँ। अमोल सर आप एक काम कीजिए, मुझे जिन लोगों को JCSCB के चेंजेस करने हैं उनकी ईमेल आईडी दे दीजिए, मैं इनको ये एप्लीकेशन शेयर कर देता हूँ, ठीक है?
ग्रुप में डाला है प्रफुल्ल सर।
ठीक है, मैं उनको शेयर कर देता हूँ। मुझे एक कॉल आ रहा है तो उनके साथ मीटिंग है मेरी, ठीक है।
ओके, मैंने चार लोगों के मेल आईडी डाले हैं ग्रुप में, मैं आप पिन कर देता हूँ, आपको बता देता
अमोल सर चलो,
हूँ। हाँ, इसका रिकॉर्डिंग भी मिल जाएगा सबको, दोनों सेशन का, कल का और उस दिन का और आज का।
हाँ सर। हाँ sir.
Hello sir. Hello.
Hello,
हा, हॅलो सर, तुम्ही बोलले होते की या आधीचे व्हिडिओ बघायचे, तर ते कुठे बघायचे? मी नवीन आहे, मला माहित नाही.
त्याचे लिंक शेअर करतो मी सबना.
Okay sir.
या आधीचे व्हिडिओ तुम्ही बघा पहिलं, नंतर ह्या व्हिडिओ, कारण की मी आता थोडंसं समोरचे तुम्हाला गोष्टी सांगतो, पण याआधी मी तुम्हाला हे पण सांगितलेलं आहे की क्लोन कसं करायचं, त्याच्यानंतर नवीन वेबसाईट कशी बनवायची.
हो.
आता मी काय करणार, फक्त नवीन जे वेबसाईट बनवलेली आहे ऑलरेडी त्यालाच कॉपी पेस्ट करून मी चेंजेस सांगणार तुम्हाला याच्यानंतर, ठीक आहे.
हा. ओके सर. हा.
तर नवीन वेबसाईट कशी बनवायची हे तुमच्याकडे ऑलरेडी आहे प्रोव्हिजन, ठीक आहे.
ओके, तर लिंक आता शेअर करणार तुम्ही ग्रुपमध्ये?
हो, मी पाठवलं, ग्रुपमध्ये टाकून देईल.
Okay sir.
Riyansh,
Praful sir, ते प्रोजेक्ट शेअर करून देता, मी ग्रुपमध्ये टाकला आहे मेल आयडी.
हो हो, एक 5-10 मिनिटं लागेल, माझं थोडंसं लॅपी थोडंसं स्लो वाटत आहे, ठीक आहे.
ओके ओके, चालेल.